दोस्तो आज किस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप इंडियन बैंक के इंटरनेट बैंकिंग में घर बैठे बैठे कैसे रेजिस्ट्रेशन करेंगे और कैसे आप इसका इस्तिमाल करेंगे Indian Bank के Internet Banking को registration करने के लिए ना तो आपको Indian Bank के किसी ब्रांच में जाना होगा और ना ही आपको किसी ATM में जाना होगा इस वीडियो में हम Indian Bank के Internet Banking को activate करके दिखाएंगे और यहाँ भी बताएंगे कि आप Indian Bank के Internet Banking को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं तो डिटेल में जानकारी के लिए इस वीडियो को आप पूरा देखें दोस्तों इंडियन बैंक के इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करने के लिए आपको इंडियन बैंक के ओफिसिल वेब साइट पर आ जाना होगा इसके लिए आप अपने फोन या लैप्टोप में किसी भी ब्राउजर को उपन करेंगे और ब्राउजर में सर्च करेंगे इंडियन बैंक नेट बैंकिंग यहाँ जो सबसे पहला लिंक दिखेगा उस पर क्लिक कर लेंगे अब आपके सामने इंडियन बैंक का ओफिसल वेब पेज खुल जाएगा यहाँ लोगिन फोर नेट बैंकिंग का ओप्शन दिखेगा इस पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर यूजर आईडी एंटर करके लोगिन कर सकते हैं अगर आप पहली बार इंडियन बैंक के नेट बैंकिंग को एक्टिवेट कर रहे हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको रेजिस्टर करना होगा तो रेजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस में आगे बताने वाला हूँ तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो यहाँ पर आपको एक option दिख रहा है new user का तो इस option पर हम click करेंगे अब आपके सामने online request के लिए यहाँ पर एक नया page खुलेगा यहाँ पर आपको अपने account से related जानकारी एंटर करना होगा और यहाँ पर कुछ steps दिए गए हैं जिसे follow करके आप internet banking को शुरू कर सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपको user details एंटर करना होगा तो यहाँ पर CIF number या फिर account number इन दोने में से किसी भी एक को एंटर कर सकते हैं और यह दोने information आपके Indian bank के passbook पे मिल जाएगा अगर अभी तक Indian bank से आपको passbook नहीं मिला है तो जब आप account खुलवाने के लिए request दिये होगे तो वहाँ से आपको एक SMS आया होगा या फिर email आया होगा उसमें आप देखेंगे तो यह दोनों जानकारी आपको मिल जाएगी इसको भरने के बाद अपना phone number एंटर करेंगे इसके बाद skeptical code को भरेंगे उसके बाद नीचे submit का button है उसपर click करेंगे अब आपके phone number पर Indian bank के तरब से एक OTP आएगा उस OTP को यहाँ भर लेंगे OTP भरने के बाद नीचे submit का button है उसपर click करेंगे अगले page पर आपको facility type का option दिखेगा इसमें आपको दो option दिखेंगे पहला है view facility only और दुसरा है view and transaction facility अगर आप view facility only यानि की पहला option select करते हैं तो बस आप balance और account statement से related सारी जानकारी ले पाएंगे अगर आप दुसरा option select करते हैं जो की है view and transaction facility तो इस option को अगर आप select करते हैं तो आप balance account statement जैसे जानकारी देखने के साथ साथ आप fund transfer भी कर पाएंगे online payment जैसे भी काम कर पाएंगे तो second वाले option को आप select करेंगे उसके बाद confirm का button है उसपर click करेंगे आगले page पर login password बनाने का option आएगा तो यहां आपको login password set करना होता है और यह जो password है आपको alpha numeric password set करना होगा इसका मतलब है कि आपके password में alpha weight, number और एक special character होना चाहिए तो यहां आप अपने हिसाब से एक strong password set कर लेंगे इस password को आप दुबारा enter करेंगे इसके बाद submit का button है इस पर click करेंगे यहां अगले page पर secret question set करना होता है अगर आप कभी password भूल जाते हैं या फिर password recover करना चाहते हैं तो secret question आपको इसमें help करता है तो यहां आपके सामने 5 question दिखेंगे जिसमें आपको 2 question का answer देना compulsory होता है तो यहां आप अपने हिसाब से check box को tick करेंगे और इसका answer यहां पर भर लेंगे डिटेल भरने के बाद नीचे submit का button है इस पर click करेंगे अब यहां पर activation type का page आएगा यहां आपको select करना होगा कि कैसे internet banking को आप activate करना चाहते हैं तो दोस्तों यहां पर आपके सामने 2 option दिखेंगे पहला है activate through branch और दूसरा है activate through ATM card तो दोस्तों यहां आप दूसरे option को select करेंगे क्योंकि हम घर बैठे बैठे internet banking को activate कर रहे हैं और इस process से आपको internet banking activate करने के लिए आपके पास ATM का होना जरूरी है अगर आपने ATM issue नहीं करवाया है तो आपको internet banking activate करने के लिए Indian bank के nearest branch में जाना होगा वहां से आप internet banking activate करवा सकते हैं अगर आपके पास ATM है तो आप दूसरे option को select करेंगे फिर नीचे confirm का button है उस पर click करेंगे यहां terms and condition का page खुलेगा यहां से इसको थोड़ा नीचे scroll करेंगे और यहां से इस check box को tick करके I agree के button पर click करेंगे अब यहां आखरी के page पर आपको debit card की जानकारी देनी होगी यहां आपको ATM card का number भरना है फिर expiry date भरना होगा जो की आपको आपके ATM पर ही दिख जाएगा इसके बाद ATM का pin भरना है जो आपने pin बनाया होगा ATM का उसे यहां पर भरना है डिटेल भरने के बाद submit का button है उस पर click करेंगे जैसे ही आप submit के button पर click करेंगे यहां आपका internet banking register हो जाएगा यहां success का एक tick आ जाएगा और आपका online banking successfully activate हो जाएगा इसके बाद आपको यहां पर आपके details दिख जाएगे और एक reference number भी मिल जाएगा अब internet banking में login करने के लिए done पर click करेंगे दोस्तों कई बार internet banking activate होने के 24 घंटे बाद login कर सकते हैं तो आप एक बार login करने की कोशिश करें अगर login नहीं कर पाते हैं तो 24 घंटे बाद login करें तो चलिए हम login करके एक बार pry करते हैं तो यहाँ पर आप customer ID जो की आपका CIF number होता है वही आपका customer ID होता है तो उसको यहाँ पर enter करेंगे CIF number भरेंगे नीचे इस capture code को enter कर लेंगे उसके बाद login के button पर click करेंगे अब आपके सामने दुसरा page खुलेगा जहाँ आपको password enter करना है आपने पहले password बनाया था उसे enter करना है password enter करने के बाद login पर click करेंगे जैसे ही login पर click करेंगे यहाँ आपको transaction password set करने का option आएगा तो यहाँ पर आपको एक transaction password set करना होगा जब भी आप amount transfer करेंगे तो इस password को enter करना होगा तो यहाँ आप एक strong transaction password set कर लेंगे फिर इसको confirm कर लेंगे उसके बाद submit का button है उस पर click करेंगे जैसे ही submit के button पर click करेंगे आपका transaction password चेंज हो जाएगा तो जब भी आप transaction करेंगे तो इस password को enter करना compulsory होगा यहाँ पर done पर click करेंगे इसके बाद आपको दुबारा login करना होगा तो यहाँ पर CIF number एंटर करेंगे इसके बाद स्केप्चा कोड को भरेंगे उसके बाद अगले page पर अपना password एंटर करेंगे और login पर click करेंगे दोस्तों आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप Indian bank के internet banking में login हो गया है यह जो देख रहे हैं इंटरनेट banking का home page है यहाँ से आप banking से जुड़े सारे काम online अपने phone या computer से कर सकते हैं यहाँ पर my accounts पर click करके आप account से related काम जैसे account balance, statement, nominee जैसे जनकारी आप यहाँ से देख सकते हैं fund transfer से जुड़े सारे काम यहाँ से कर सकते हैं bill payment, recharge जैसे काम आप यहाँ से कर सकते हैं इसके लाव और भी कई काम Indian bank के internet banking से आप कर सकते हैं तो दोस्तो यह है पूरी जनकारी कि आप Indian bank के internet banking को कैसे activate करेंगे और आप कैसे इसका use करेंगे तो दोस्तो आई होब कि यह जनकारी आपको पसंद आई होगी इससे related आपके मन में कोई भी question हो तो comment करके पूछ सकते हैं इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी share करें और ऐसे ही जनकारी के लिए हमारे चैनल को subscribe करें